सौंदर्यीकरण में शामिल तालाब सूखने की कगार पर। नगर परिषद की अनदेखी के चलते सर्दियों में सूख चला तालाब। सीएमओ पर प्रत्येक पंप लगाने के बदले दिए पाँच हजार। खबर पोहरी नगर परिषद से है, जहां पर नगर परिषद की उदासीनता के चलते रेंज के सामने स्थित तालाब सूखने की कगार पर है, जहां सर्दियों की दस्तक के आते ही तालाब भी सूखने लग गया है। चूंकि ये तालाब सौंदर्यीकरण के प्रोजेक्ट में शामिल है, इसके बावजूद भी लगातार दिन रात इस तालाब में खेत की सिंचाई के लिए बड़े बड़े पंप चलते रहे हैं, पर नगर परिषद कोई कार्रवाई नहीं कर पाया और तालाब सूखने की कगार पर भी आ चुके हैं। जानकारी के अनुसार पोहरी नगर परिषद में चौराहे बस स्टैंड के पास एक छोटा तालाब पोहरी श्योपुर रोड पर स्थित है, जो कि नगर परिषद पोहरी द्वारा सौंदर्यीकरण प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है, जिसकी लागत एक करोड़ रुपए के आसपास रखी गई है। चूंकि इसका टेंडर पहले हो चुका था, पर ठेकेदार द्वारा काम नहीं किए जाने के चलते वह टेंडर निरस्त कर दिया गया। वहीं दूसरा टेंडर डाला गया, पर चुनावी आचार संहिता के चलते वे खोला नहीं गया। इस सौंदर्यीकरण प्रोजेक्ट में तालाब के चारों ओर तार फेंसिंग व लाइट लगाए जाना है, जिसमें नगर परिषद में आने वालों को अच्छा लग सके, पर नगर परिषद द्वारा देखरेख न करने के चलते ये तालाब सर्दियों में ही सूखता नजर आ रहा है, जहां पर तालाब के समीप बसे किसान उक्त तालाब से रोज पानी बड़ी बड़ी मोटर पंपों द्वारा खींच रहे हैं एवं वहीं किसान उक्त पानी को मोटर के द्वारा अन्य किसानों को पानी बेच रहे हैं, जिससे तालाब भी सूखने की कगार पर आ चला है और आने वाले दिनों में जल संकट गहराया जा सकता है। जहां तक कि सूत्रों द्वारा जानकारी प्राप्त हुई है कि प्रत्येक पंप चालक किसान ने इसके बदले पोहरी सीएमओ को पाँच पाँच हजार दिए हैं, इसलिए बिना डर भय के तालाब से पानी दे रहे हैं। बड़े किसान बेच रहे हैं तालाब से पानी। आपको बता दें कि उक्त तालाब से बड़े किसान बड़ी बड़ी हॉर्स पावर की मोटर चलाकर अन्य दूसरे खेतों को पानी भी बेच रहे हैं। इसे ऐसे भी समझा जा सकता है कि बड़े बड़े किसान द्वारा बड़ी मोटर से तालाब से पानी खींचा जा रहा है, वहीं छोटे किसान जिनके पास पानी नहीं है एवं मोटर खरीदने में सक्षम नहीं है या फिर उनके खेत दूर पड़ रहे हैं, वे बड़े किसानों से तालाब के पानी को खरीद रहे हैं, पैसा देकर अपने खेत में उक्त तालाब का पानी पहुंचा रहे हैं, जिससे तालाब को भारी नुकसान हो रहा है। पोहरी से धर्मेंद्र शर्मा की रिपोर्ट।